दोस्तों, जैसा कि हम सभी जानते हैं कि उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती एवं प्रोनती बोर्ड के द्वारा वर्तमान में 6,244 पदूं के लिए भर्ती प्रक्रिया चल रही है, उसका एक जाम भी दोबारा हो चुका है, ऐसे में उत्तर प्रदेश के वर्तमान मुख्यमंत् योगी आदित्यनात जी ने ये घोशना कर दी है कि हम इस भर्ती की प्रक्रिया को पूरा करने के तुरंद बाद जैसे ही इन उम्मीद्वारों को नियुक्ती पत्र दिया जाएगा, उसके तुरंद बाद 40,000 नौजवानों की नई भर्ती उत्तर प्रदेश पुलिस में करन को मिलेगी, तो आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा, और अगर हमारा वीडियो अच्छा लगे, तो वीडियो को लाइक करें, और चैनल को सब्सक्राइब करके, नोटिफिकेशन बेल पर क्लिक करें, दोस्तों, आप लोग ये सोच रहे होंगे, कि यूपी पुलिस की जो वेकेंसी, 2024-25 कब आएगी, तो आपके लिए खुश खबरी है, क्योंकि आधिकारिक रूप से, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री जी ने, 40,000 उत्तर प्रदेश पुलिस वेकेंसी, 2024-25 को लेकर, नया एलान जारी कर दिया है, क्योंकि आपको पता होगा, कुछ दिन ब उत्तर प्रदेश में राजय सभा का चुनाव है, उससे पहले ही मुख्यमंत्री योगी आधित्यनात जी, ये पुलिस भरती का संपूर्ण कार्य करेंगे, और सभी कार्य की गती बढ़ जाएगी, क्योंकि अक्सर ऐसा देखा जाता है, जब चुनाव आने को होता है, तो अ इसका सीधा लाब आपको मिलेगा, क्योंकि अगर आप उत्तर प्रदेश के युबा हैं, और सरकारी नौकरी की तलाश में थे, तो आपके लिए बहतर विकल्प है, उत्तर प्रदेश पुलिस में भरती होने के लिए, और भी नई भरती सामने आ रही हैं, और भी जानकारी ह हम आपको समय समय पर देते रहेंगे, तो आप हमारे साथ जुड़े रहिए, वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, और चैनल को सब्सक्राइब करके, नोटिफिकेशन बेल पर क्लिक करें